नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ खुश होंगे और स्वस्थ होंगे। तो आज मैंने खाने में बनाया है गर्मा गर्म healthy paratha, जो कि cheese से लपालप भरा हुआ है और भर भर के इसमें सब्जियां भी हैं, जो कि बच्चा बच्चों को तो बहुत पसंद आएगा। मेरे बच्चों को बहुत पसंद आया ये वाला paratha, आप लोग ट्राई कीजिएगा। और साथ ही में मैंने मेरे लिए आज चीज़ी वाला मैगी बनाया, क्योंकि रात को है ना पतिदेव जी घर पे नहीं आने वाले थे, बाहर से खा के मतलब कि आ, आते देर रात को। तो मैंने सोचा क्यों ना आज कुछ अलग बनाया जाए। डेली डेली रोटी सब्जी खा के बच्चे भी मतलब कि बोर हो जाते हैं ना, उनको भी कुछ अलग चाहिए होता है खाने के लिए। तो मैंने यहाँ पे सबसे पहले गोभी, गाजर और शिमला मिर्च अच्छे से धो लिया और उसके बाद गोभी और गाजर को ग्रेट कर लिया, क्योंकि इसे कट करती तो काफ़ी समय भी चला जाता और हल्के से मोटे भी रह जाते, तो इसलिए मैंने सोचा ये दो सब्जियों को बढ़िया सा ग्रेट कर लेते हैं। और उसके बाद जो शिमला मिर्च है और प्याज है उन्हें बिल्कुल बारीक बारीक कट कर लूँगी। मतलब कि डेली तो हम सब्जी रोटी बनाते ही हैं बच्चों के लिए, लेकिन अगर आप कुछ इस तरीके से हेल्दी तरीके से बनाओगे तो ये मतलब पिज़्ज़ा से भी कई गुना ज़्यादा स्वादिष्ट लग रहा था खाने में, और हेल्दी भी है क्योंकि गेहूं के आटे से हम बनाने वाले हैं। यहाँ पर मैंने बारीक बारीक प्याज और शिमला मिर्च कट कर ली और दो हरी मिर्च को बारीक कट कर लिया। अगर बच्चों के लिए, छोटे बच्चों के लिए बना रहे हो तो बना रहे हो तो हरी मिर्च को स्किप कर सकते हो। बड़े से बाउल में चार चम्मच मेयोनीज डाल दिया और चार छोटे चम्मच मैं डाल दूंगी cheese सीजनिंग पाउडर। ये बहुत ही आसानी से आपको ग्रॉसरी शॉप में नहीं तो किराने की दुकान में मिल जाएगा और इसे बढ़िया से मिक्स कर लेंगे अच्छे तरीके से। ये देखिए बिल्कुल इस तरीके से ये हमारा इंस्टेंट वाला cheese cheese स्प्रेड बन के तैयार हो गया है। अब इसके अंदर खूब सारी सब्जियों को हम डालने वाले जो हमने कट करके पहले से रखा हुआ है। तो इसमें जाएगा ग्रेटेड गोभी और गाजर, साथ ही में डाल देंगे कटा हुआ हरी मिर्च, बारीक कटा हुआ प्याज और शिमला मिर्च। आप इसमें पनीर डाल सकते हो और मटर डाल सकते हो। अब इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल दिया मैंने और नमक डालने के बाद पिज़्ज़ा सीजनिंग डाला और थोड़ा सा रेड चिली फ्लेक्स डाल दिया। अच्छे तरीके से मिक्स कर दूंगी और बढ़िया तरीके से ये हमारी जो स्टफिंग है वो तैयार हो गई है बन के। देखिए कितनी ज़्यादा चीज़ी लग रही है ना, बहुत ही बढ़िया। अगर आपके पास ये वाला cheese सीजनिंग नहीं है ना तो आप ग्रेट करके cheese भी ले सकते हो या फिर cheese के स्लाइसेस भी ले सकते हो। और ये हमारी स्टफिंग तैयार है तो रखती हूँ साइड में। और यहाँ पे गेहूं का आटा एक बड़ा कप ले लिया, इसमें डाल दिया थोड़ा सा नमक नमक और उसके बाद एक छोटा चम्मच अजवाइन डाला और एक छोटा चम्मच घी डाल करके पानी डाल के बढ़िया सा इसका हम डो लगा लेंगे। पहले है ना घी और अजवाइन नमक को अच्छे से मिक्स कर लूँगी ताकि आटे में बढ़िया से मिक्स हो जाए और उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसका आटा लगा लेंगे। और इसका आटा है ना थोड़ा सा टाइट लगाना होता है, बहुत ज़्यादा मतलब कि गीला मत कीजिएगा, नहीं तो बेलन से बिलेगा नहीं, पराठे जो है ना प्रॉपर नहीं बन पाएंगे।
तो इसलिए थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए बिल्कुल सख्त वाला डो जो है मैंने बना के तैयार कर लिया है। कुछ इस तरीके से पाँच मिनट के लिए रेस्ट होने के लिए रख दूँगी और बस पाँच मिनट के बाद इसका हम paratha बनाना शुरू करेंगे। प्लेटफॉर्म को अच्छे से क्लीन कर ले रही हूँ ताकि मैं मतलब अच्छे से इस पर बेल पाऊँ और थोड़ा सा सूखा हुआ आटा ले लिया। अब इसकी लोई बनाएँगे, थोड़ी सी बड़ी बड़ी सी लोई बनाएँगे इसका इसका हम आटे का। आटे को स्प्रिंकल करेंगे सूखे आटे को और अब इसको बेल लूँगी, हल्का सा मोटा ही बेलूँगी, बहुत ज़्यादा पतला नहीं, मतलब चपाती या रोटी से ना मोटा बेलना है इस तरीके से। तो एक बारी में दो रोटियाँ हम मोटी वाली बेल करके तैयार कर लेंगे। तो ये हमारी दूसरी वाली जो रोटी है वो भी तैयार है बेल करके, ये देखिए। और अब इसमें हम डालेंगे स्टफिंग जो हमने बना करके रखी है cheese और सब्जियों से लपालप वाली स्टफिंग, अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। दो बड़े चम्मच मैंने स्टफिंग डाली है, कंजूसी मत कीजिएगा, जितना ये भर भर के अंदर आप स्टफिंग डालोगे ना उतनी ही स्वादिष्ट ये पराठे बन के तैयार होंगे। और दूसरी वाली रोटी इसके ऊपर रख के हाथों से पहले चिपका देंगे और उसके बाद कांटे वाले चम्मच से इस तरीके से इसे हम प्रेस करेंगे ताकि बढ़िया सा सिल लॉक हो जाए। और अब तवे को रख दूंगी गर्म होने के लिए। तवा बढ़िया सा गर्म हो गया है तो अब मीडियम फ्लेम पे इन पराठों को बढ़िया सा सेकेंगे, अलटते पलटते हुए। एक साइड से पक गया है तो इसे पलट दिया मैंने और घी लगा लिया बढ़िया सा, लपालप घी लगाइएगा, मतलब इससे इसका स्वाद बहुत ज़्यादा अच्छा बन जाता है। आप तेल में भी सेक सकते हो लेकिन घी में ज़्यादा स्वादिष्ट ये पराठे बन के तैयार होते हैं। और अच्छे से प्रेस करते हुए स्पैचुला से इसे अलटते पलटते हुए हम पका लेंगे, सेक लेंगे। फिर से दूसरे साइड पलट दिया और घी लगा दिया मैंने दूसरे साइड भी और अच्छे से फिर से इसे प्रेस करते हुए हम इस तरीके से दबाते हुए पकाना है ताकि अच्छे से इक्वली चारों बगल ये पकें अलटते पलटते हुए। तो यहाँ पर लगभग चार मिनट हो गए हैं और ये पराठे जो हैं देखिए हल्के से फूलने लगे हैं। किनारों में भी अच्छे तरीके से प्रेस करते हुए दबाते हुए मैंने इन पराठों को पका लिया है। तो बस अब इन cheese चीज़ी पराठे को, cheese वेजिटेबल पराठे को निकालते हैं प्लेट में। इसी तरीके से बाकी पराठे भी मैं बना के तैयार कर लूँगी। और इसे सर्व मैंने किया टमाटो केचप और ग्रीन चटनी के साथ। और आप इस तरीके से इसे कट लगा सकते हो जैसे मैं लगा रही हूँ। इससे ये खाने में भी आसानी हो जाता है और बच्चे इसे इजीली पकड़ के खा लेते हैं। तो मैंने एक पराठे में ना छः टुकड़े किए हैं इस तरीके से और आपको मैं खोल करके दिखाती हूँ कि कितना ज़्यादा चीज़ी बन के तैयार हुआ है, परफेक्ट बना है। स्वाद तो मतलब बाहर के पिज़्ज़ा से भी ज़बरदस्त आता है। और बस ये तैयार है हमारा टेस्टी और हेल्दी vegetable cheese pizza, जो कि खा के मज़ा आ गया था बच्चों को और मुझे भी बहुत पसंद आया था।
और फिर मैंने मैंने मेरे लिए cheese वाली मैगी भी बनाई, क्योंकि रात को ये मैंने बनाया था तो फिर मेरा मन कर गया कि चलो मैगी भी खा लेते हैं आज। तो फिर मैंने प्याज को बारीक बारीक कट किया, पैन में डाल दिया बटर, तेल थोड़ा सा ताकि बटर जले ना, और फिर इसके अंदर थोड़े से बारीक कटे हुए लहसुन डाल दिया। साथ ही में थोड़ा सा हरी मिर्च डाला और हरी मिर्च लहसुन को थोड़ा सा पकने के बाद इसमें डाल दिए प्याज बारीक कटी हुई, थोड़े से शिमले मिर्च, शिमला मिर्च बारीक कटा हुआ डाला, अच्छे से सब्जियों को सॉफ्ट कर लिया और फिर इसमें डाल दिया मैंने मटर। मटर थोड़ा बाद में डाला ताकि लहसुन का जो फ्लेवर है अच्छे से बटर में आ पाए। जैसे हम मटर ऐड करते हैं तो हल्का सा मतलब कि पानी छोड़ता है ना, इसके लिए थोड़ी भी देर के बाद डाला मैंने। और मेयोनीज़ डाला दो बड़े चम्मच, शेजवान चटनी डाली और अच्छे से इन सॉसों को सब्जियों के साथ एक मिनट के लिए हाई फ्लेम पे कुक कर लिया। यहाँ पे बढ़िया सी सारी चीज़ें मतलब कि कुक हो चुकी हैं। तो अब मैंने इसमें डाला मैगी। मैगी भी ख़त्म ही हो गया था तो जो लास्ट वाला पैकेट था वही एक पैकेट बचा था तो वो डाला और मैगी मसाला डाला, पानी डाल दिया और इसे अच्छे तरीके से पकने देते हैं। मतलब बहुत ही तीन से चार मिनट का समय लगता है। वैसे तो दो मिनट लिखा होता है मैगी के पैकेट में, लेकिन कभी भी दो मिनट में मैगी तैयार नहीं होता है। अच्छे से पका लिया और यहाँ पर हमारी मैगी ऑलमोस्ट बन कर के तैयार हो गई है। लेकिन जो इसका मेन इंग्रेडिएंट है और मेरा फेवरेट चीज़ वो ग्रेट करके डाला ऊपर से और अब गैस का फ्लेम कर दिया बंद। मैंने अच्छे से एक बारी चला दूँगी और ये बस तैयार हो गया है। बहुत ही tasty yummy cheese vegetable Maggi जो खा के तो मज़ा आ गया मुझे। आप लोग भी ट्राई कीजिएगा चीज़ vegetable Maggi जो कि बहुत स्वादिष्ट बना था। तो अगर आपको हमारी दोनों रेसिपी पसंद आई होगी तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए।